हेलो, मैं हूं अभिजीत, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। आ, तो ये काफ़ी एक कॉमन क्वेश्चन है, जब भी मैं WORKSHOP करता हूँ या तो अलग अलग प्लेटफॉर्म पे मुझे ये पूछा जाता है कि आ, क्या मैं गाना सीख सकता हूँ या तो सीख सकती हूँ कि नहीं। और मुझे लगता है ये जो क्वेश्चन है ना, काफ़ी एक जेन्युइन क्वेश्चन है, काफ़ी वैलिड क्वेश्चन है। आ, क्योंकि प्रॉब्लम क्या होता है, अगर आप थोड़ा बहुत गाना गाते हैं आ, तो पता नहीं चलता है आपको कि आ, अगर आप गाना सीखने के लिए जाएँ तो आप कितना उसमें आपको रिजल्ट आएगा, एग्जैक्टली आप सीख पाएंगे कि नहीं पाएंगे। और दूसरी बात है, आपके आसपास में ऐसा कोई जानकार या तो कोई एक्सपर्ट नहीं होते हैं जिनको जाके आप पूछ सकते हैं। और फिर ये क्वेश्चन आता है कि क्योंकि दो चीज़ हो रहा है वहाँ पे, एक तो अगर आप कहीं पे सीखने के लिए जाएंगे तो सबसे पहले आपको कुछ टाइम उसमें जाएगा, दूसरा आपको कुछ इन्वेस्ट भी करना पड़ेगा, क्योंकि अगर कहीं पे क्लास लेंगे और फिर उसके लिए आपको कुछ इंस्ट्रूमेंट भी लेना पड़ेगा, तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन ये सब करने के बाद आपको क्या रिज़ल्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा ये आपको पता नहीं होता है, तो इसीलिए ये क्वेश्चन आता है फिर। तो इसीलिए मैं इस वीडियो में आपको ऐसा पांच पॉइंट बताने वाला हूँ जिससे कि आप खुद ही आप डिसाइड कर लेंगे, आप समझ सकते हैं कि अगर आप गाना सीखने के लिए कहीं पे जा रहे हैं तो एग्जैक्टली उसमें कितना आपको रिज़ल्ट आ सकता है या तो आप सीख सकते हैं कि नहीं सीख सकते हैं। इसी के ऊपर आज का ये वीडियो रहेगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको मेरा जो फोर डेज़ का लाइव WORKSHOP है इसमें अगर पार्टिसिपेट करना है तो इसके लिए मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, जहां पे जाकर आप जो फोर डेज़ का WORKSHOP का जो टोटल डिटेल्स है उसको आप चेक कर सकते हैं और अपने आप को रजिस्टर्ड भी कर सकते हैं। और ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो में। सबसे पहला जो पॉइंट है वो है म्यूज़िक में आपका इंटरेस्ट कितना है। अगर आपका उस सब्जेक्ट में यानी म्यूज़िक में अगर आपका इंटरेस्ट होगा ही नहीं तो आप बिल्कुल गाना सीखने की सोचेंगे ही नहीं। और मुझे लगता है अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो डेफिनेटली आप में इंटरेस्ट तो होगा ही आ, गाना गाने की, तो डेफिनेटली इसीलिए आप इस वीडियो को देख रहे हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट है वो है इंटरेस्ट। आपको, आप अगर ऐसा आ, आपका दिन कभी जाता ही नहीं है विदाउट म्यूज़िक, अगर ऐसा है आ, और गाना सुनते ही आप गाने लगते हैं, कोई भी धुन आपका मन में आ, चलने लगता है, आ, तो अगर ये सारे आ, जो भी लक्षण हैं, ये सारे चीज़ें आपके आप में हैं तो डेफिनेटली आप म्यूज़िक सीख सकते हैं। वो एलिमेंट्स जो है बेसिकली, वो जो म्यूज़िकल एलिमेंट्स है वो आप में है। ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो कि गाना सुनते ही थोड़ा सा उनमें थोड़ा सा चिड़चिड़ापन हो जाता है या तो अच्छा नहीं लगता है, इस टाइप के लोग होते हैं, कम होते होंगे लेकिन इस टाइप के लोग भी होते हैं। तो अगर ऐसा है तो डेफिनेटली आपके लिए म्यूज़िक नहीं होगा।
दूसरा जो है वो है सुर का सेंस। ये आप किस तरीके से टेस्ट करेंगे? जैसे मान लीजिए आपने कोई भी एक साउंड सुना और उस साउंड को आप कितने अच्छी तरीके से कॉपी कर पा रहे हैं या तो उसके साथ अपने आवाज़ को मैच कर पा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना जो सुर का सेंस है ये आप खुद ही जज कर सकते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, जैसे मान लीजिए आपने एक साउंड सुना आपने, तो जैसे आपको ये साउंड सुनाई दे रहा है लेकिन आपको पता नहीं है कौन सा नोट बज रहा है या तो क्या बज रहा है, ये आपको कुछ भी नहीं पता इसके बारे में। आपको खाली करना क्या है, इसके साथ अपनी आवाज़ को मैच करना है। तो आप में अगर सुर का सेंस होगा तो आप ये जो साउंड है इसके साथ अपने आवाज़ को आसानी से मैच कर लेंगे। लेकिन आप में अगर उतना सुर का सेंस नहीं होगा तो फिर इसके साथ आपका मैच नहीं होगा। मैं आपको करके बताता हूँ, जैसे ये आपको साउंड सुनाई दे रहा है, तो अगर आप में सुर का सेंस होगा तो आप अच्छी तरीके से इसको गा सकते हैं। कैसे? आ, लेकिन अगर आपका सुर का सेंस नहीं होगा तो फिर कुछ भी गा सकते हैं, आ, तो कुछ भी गा सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर सुर का सेंस होगा तो आ, ठीक है। आ, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आ, ये सेंस अगर आपका उतना नहीं है तो आप गाना नहीं सीख सकते हैं। ये जो सुर का सेंस है ना, ये आप प्रैक्टिस करके इसको डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। ये भी है, ऐसा नहीं कि ज़रूरी नहीं है आ, कि आप फर्स्ट डे से ही इतने सुरीले हो, आपका आवाज़ सुरीले हो। आ, बहुत सारे लोगों का नहीं होता है, तो फिर आ, क्या करेंगे, फिर वो लोग क्या गाना नहीं सीखेंगे? ऐसा भी नहीं है। आप इस चीज़ को प्रॉपर ट्रेनिंग से आप इसको सही कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते आगे चल के। तीसरा जो है वो है प्रोनाउंसिएशन। अगर आपका प्रोनाउंसिएशन सही नहीं है तो आपका जो भी गाना सुनेगा वो इरिटेट फील करेगा, क्योंकि आ, ऐसा भी होता है कि कई बार देखा गया है कि अगर आप सपोज़ आप हिंदी गाना गा रहे हैं, आ, लेकिन आपका जो मदर टंग है वो कोई दूसरा है, दूसरा लैंग्वेज है, तो क्या होता है कि आपका जो मदर टंग का जो एक्सेंट है वो फिर आ, वो उस गाने में दिखने लगता है, बेसिकली झलकने लगता है। तो इससे क्या होगा, आ, वो जो गाना है उसका जो फ्लेवर है आ, वो तो ख़राब होगा ही, और जो आपका गाना सुनेगा वो भी काफ़ी इरिटेट हो जाएगा। दूसरा और एक प्रॉब्लम होता है वो ये है कि स्टैमरिंग का प्रॉब्लम, हकलाने का प्रॉब्लम बेसिकली। ये जो प्रॉब्लम है ना, अगर आपके आप में है तो आप गाना सही तरीके से गा ही नहीं सकते देखा जाए तो। और ऐसा भी देखा गया है कि आ, बात करते समय तो थोड़ा सा आप हकलाते हैं, लेकिन आ, आप जब गाना गाते हैं तब वो जो प्रॉब्लम है वहाँ पे नहीं होता है। ऐसा भी होता है, ऐसा केस भी देखा गया है, आ, पर इस टाइप के जो केस है बहुत ही रेयर होते हैं। आ, तो आप में अगर ये सब कुछ प्रॉब्लम है तो इसके लिए आपको ये सब के ऊपर थोड़ा सा अलग से काम करना पड़ेगा, ठीक है। और आप जब थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे ये सब कुछ चीज़ों के ऊपर, तो फिर ये जो प्रॉब्लम है इसको आप सॉल्व कर सकते हैं और फिर गाने के लिए आप जा सकते हैं, तो गाना सीख सकते हैं, ठीक है। तो कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है देखा जाए तो।
फोर्थली, टाइमिंग का सेंस आप में कितना है। अगर मैं आपको कहूँ कि इस तरीके से क्लैप कीजिए, यानी वन टू थ्री फोर, तो ये जो सारे क्लैप के बीच में जो डिस्टेंस होगा वो सेम होना चाहिए, यानी ये जो सारे क्लैप के बीच में जो इंटरवल है बेसिकली ये सेम होना चाहिए। लेकिन ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं, अगर मैं उनको क्लैप करने के लिए कहूँ तो ये जो क्लैपिंग है उनका सेम नहीं चलेगा। कैसे करेंगे, one two three four one two, तो इस तरीके से चलेगा। तो अगर ऐसा है तो इसका मतलब ये है कि आप में ताल का प्रॉब्लम है। तो इसको कैसे चेक कर सकते हैं, आ, कोई भी फोर फोर बीट्स का कोई भी गाना ले लीजिए। अच्छा, फोर फोर बीट्स का गाना कैसे मिलेगा, गूगल पे जाके आप फोर फोर जो बीट्स का गाना है उसको सर्च कर लीजिएगा, तो गाने का पूरा लिस्ट आ जाएगा। तो उनमें से जो भी गाना आपको पता होगा या तो आप गा सकते हैं, तो उसको आप ले लीजिए और आप उसको क्लैप करते हुए गाइए। और देखिए ये जो आप क्लैप कर रहे हैं ये आ, ये जो डिस्टेंस है, यानी ये जो सारे क्लैप के बीच में जो इंटरवल्स है ये सेम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर सेम जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि आप आ, आपका जो ताल है सही है, उतना कुछ ख़राब नहीं है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि जैसे कि मैंने पहले भी कहा है कि अगर आपका सेम नहीं होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको ट्रेनिंग से यानी प्रॉपर ट्रेनिंग से इसको सही कर सकते हैं, तो ये भी पॉसिबिलिटी है। एंड फिफ्थ एंड लास्ट जो है वो है पेशेंस। आप में कितना पेशेंस है। होता क्या है, आ, गाना सीखना आपने शुरू किया, आ, कुछ दिन आपने सीखा, प्रैक्टिस भी किया, अच्छा भी लगा, लेकिन धीरे धीरे क्या होता है कि जो इंटरेस्ट है वो फिर आस्ते आस्ते कम होने लगता है, फिर आ, आप उस चीज़ को छोड़ देते हैं। तो अगर ऐसा है तो फिर आप आ, उस स्किल के ऊपर, उस क्राफ्ट के ऊपर आप कभी भी एक्सपर्ट बन नहीं सकते हैं। तो इसके लिए थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो आप जब ये सारे चीज़ें करेंगे तभी आप एक्सपर्ट बन पाएंगे। और दूसरी बात है कि अगर आपको अच्छा लगेगा तभी आप उसको टाइम देंगे। तो सबसे बड़ी बात है कि आप उसको अंदर से फील करके कीजिए, इंटरेस्ट लेकर कीजिए। अगर आपका उस चीज़ को करने में अच्छा लगेगा तो डेफिनेटली आपका इंटरेस्ट बना रहेगा। तो ऐसा कुछ कीजिए आपका जो भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं वो इंटरेस्टिंग बन जाए। तो इस तरीके से अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली आपका जो इंटरेस्ट है वो लूज़ नहीं होगा, वो बना रहेगा। और फिर डेफिनेटली आप गाना सीख तो सकते ही हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने पहले ही कहा है कि आ, ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है कि आप गाना नहीं सीख सकते हैं। ये सारे क्वालिटीज़ अगर नहीं भी होगा सपोज़, तो आप उसको ट्रेनिंग से, प्रॉपर ट्रेनिंग से उसको हासिल कर सकते हैं। तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप उसको ओवरकम नहीं कर सकते, कोई भी गाना सीख सकता है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होता। लेकिन उसके लिए आप में उतना पैशन होना चाहिए, इंटरेस्ट होना चाहिए और अगर आप टाइम दे सकते हैं, उतना पेशेंस है, तो ये सारी चीज़ें अगर आप में हैं तो डेफिनेटली आप गाना सीख सकते हैं। तो ये जो वीडियो है ये अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और आपको अगर ये जो फोर डेज़ का live singing workshop है इसमें अगर पार्टिसिपेट करना है तो इसके लिए मैंने इस वीडियो के नीचे मैंने लिंक दिया है, उस पर जाके क्लिक करके आप अपने आप को रजिस्टर्ड कर सकते हैं और मेरा जो वर्कशॉप है उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं।